आज मैं एक इंफॉर्मेशन वीडियो बना रहा हूँ, जिस इंफॉर्मेशन वीडियो आपको बहुत ज़्यादा काम पे आने वाली है, क्योंकि 2021 में अगर आप टेक्नोलॉजी में काम करना चाहते हो तो आपको कौन कौन सी टेक्नोलॉजी के ऊपर नॉलेज होना चाहिए या नॉलेज लेने से आपका काम बढ़िया हो सकता है, तो मैं उसके ऊपर ही आज बात करने वाला हूँ। तो 2021 में जो भी टेक्नोलॉजी आपको यूज़ करना चाहिए या जो भी चीज़ आपको सीखना पड़ेगा उसके लिए कौन कौन सी टेक्नोलॉजी आपको जानना चाहिए उसके बारे में मैं एक डिटेल्स बताने जा रहा हूँ। पहला चीज़ ये है कि 2021 में आपको अगर सीखना है तो पहला चीज़ ये है कि आपको Angular सीखना चाहिए। Angular one framework mobile and desktop. तो ये जो है, ये अगर आप ट्रेंड्स चेक करेंगे गूगल ट्रेंड्स, तो गूगल ट्रेंड्स के हिसाब से सबसे ज़्यादा रिक्वायरमेंट में अभी Angular चल रहा है। तो Angular जो फ्रेमवर्क है ये एक जावास्क्रिप्ट बेस्ड फ्रेमवर्क है, जिस फ्रेमवर्क को टाइपस्क्रिप्ट में लिखा गया है। तो टाइपस्क्रिप्ट जावास्क्रिप्ट का सुपरसेट लैंग्वेज है जिसके ऊपर बेस करके इस फ्रेमवर्क का डिजाइन है, और ये फ्रेमवर्क काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर भी है इंडस्ट्री में, जहाँ पे आप अगर इसको सीखते हो तो आप as a front end developer अच्छे तरह से काम कर सकते हो। फ्रंट एंड डेवलपर बेसिकली क्या होता है, जिसको HTML, CSS, JavaScript के ऊपर काम करना आता है, तो उन लोगों के लिए Angular developer बनना बहुत ज़्यादा आसान होता है। और जो लोग फ्रंट एंड में डिजाइनिंग करते हैं, जैसे कि फोटोशॉप, इलस्ट्रेटर यूज़ करके आप डिज़ाइन करते हो, तो आपको डिज़ाइन करने के साथ साथ आपको UX developer के हिसाब से अगर काम करना चाहते हो तो उसके लिए भी आपको HTML, CSS, JavaScript, Bootstrap ये आपको आना चाहिए। और उसके साथ साथ आप अगर Angular सीख लेते हो तो ये आपका एक्स्ट्रा एडेड एडवांटेज होता है। अगर आपको Angular आप सीख लेते हो तो Angular सीखते सीखते आप पैरेलली इसी तरह सेम फ्रेमवर्क होता है जो होता है VueJS, same जैसा ही फ्रेमवर्क है, ये जावास्क्रिप्ट फ्रेमवर्क है। तो ये जावास्क्रिप्ट फ्रेमवर्क जो है, ये फ्रेमवर्क भी काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। इसके साथ साथ Angular जिस तरह काम करता है, इसका भी जो पार्ट है वो भी सेम ही जैसा काम करता है और कॉन्सेप्ट एक ही जैसा है। ये भी जावास्क्रिप्ट फ्रेमवर्क है, ये भी फ्रंट एंड के डिजाइन के लिए काम होता है और फ्रंट एंड में ये बढ़िया काम करता है। तो Angular का जो फीचर्स है वो सेम फीचर्स इसमें भी मिलता है, बट लिखने का जो तरीका है, इसका जो कोडिंग सिंटैक्स का जो तरीका है वो अलग होता है।
तो ये भी ऑल्टरनेटिव फ्रेमवर्क है। इसके अलावा और एक फ्रेमवर्क है जो है रिएक्ट फ्रेमवर्क। रिएक्ट फ्रेमवर्क भी काफ़ी अच्छा पॉपुलर है और ये फ्रेमवर्क भी आप सीख सकते हो इस दोनों के अलावा। और ये जो तीनों जो फ्रेमवर्क है, ये तीनों फ्रेमवर्क जावास्क्रिप्ट के ऊपर बेस करके, बट तीनों का कोडिंग स्ट्रक्चर या कोडिंग लिखने का जो पैटर्न है ये थोड़ा सा डिफरेंस होता है, बट कॉन्सेप्ट तीनों का सेम ही है। और ये तीनों जो पार्ट है, ये तीन फ्रेमवर्क फ्रंट एंड के लिए, जो कि फ्रंट एंड डेवलपर के हिसाब से या यूएक्स डेवलपर के हिसाब से अगर आप लोग काम करना चाहते हो तो इसीलिए आपको 2021 में आपको Angular, VueJS और ReactJS ये तीनों चीज़ आपको सीखना चाहिए as a front end developer. और साथ ही साथ अगर आप बैक एंड डेवलपर के हिसाब से काम करना चाहते हो, बैक एंड डेवलपर मतलब जो कि सर्वर साइड के प्रोजेक्ट के ऊपर काम करना चाहते हैं, तो सर्वर साइड प्रोजेक्ट के ऊपर अगर काम करना चाहते हो तो सबसे ज़्यादा प्रोजेक्ट्स बनता है Laravel में, क्योंकि Laravel PHP based framework है और आपको किसी भी छोटा हो या बड़ा हो, जो भी आप इंडस्ट्री में काम कर रहे हो, आपको सबसे ज़्यादा PHP में काम करना पड़ेगा। और PHP जो फ्रेमवर्क है ये एक बढ़िया फ्रेमवर्क है Laravel के ऊपर बेस करके, और ये फ्रेमवर्क में आपको किसी भी तरह का एंटरप्राइज लेवल एप्लीकेशन आप बना सकते हो थ्रू PHP। अगर आप PHP सीखना नहीं चाहते हो या PHP में आपको लगता है कि नहीं आपको उतना बढ़िया एक्सपोजर नहीं मिलने वाला है, तो उसके लिए आप पाइथन सीख सकते हो। और पाइथन के साथ साथ जो बढ़िया फ्रेमवर्क है वो है Django। तो ये जो फ्रेमवर्क है ये भी बढ़िया है और ये Laravel जैसा ही एक फ्रेमवर्क है। और इसका खास बात यह है कि ये भी काफ़ी अच्छा फ्रेमवर्क है जिससे आप किसी भी तरह का वेब एप्लीकेशन जो बैकग्राउंड में सर्वर साइड में चलता है या सर्वर एंड में चलता है, इस फ्रेमवर्क से आप कर सकते हो। तो ये भी एक अच्छा बढ़िया फ्रेमवर्क है अगर आप पाइथन के ऊपर काम करना चाहते हो तो। और एक फ्रेमवर्क है जो आपको शायद आपको जानकारी अगर नहीं होगा तो मैं बता देता हूँ, AdonisJS बोलकर एक फ्रेमवर्क है, ये भी काफ़ी अच्छा फ्रेमवर्क है। ये बेसिकली जावास्क्रिप्ट बेस्ड फ्रेमवर्क है। अगर आप जावास्क्रिप्ट में बैकएंड साइड पे आप डेवलपमेंट करना चाहते हो, बैकएंड मतलब जो सर्वर साइड में डेटा प्रोसेस होता है जो कि मेनली डेटाबेस के साथ कनेक्ट करके डेटा एग्जीक्यूशन या डेटा कम्युनिकेशन का काम करता है, उसके लिए आप जावास्क्रिप्ट में AdonisJS को यूज़ कर सकते हो। और इस AdonisJS को यूज़ करके आप एक सर्वर साइड एप्लीकेशन बना सकते हो। ठीक है, तो अभी मैं बात करता हूँ फुल स्टैक डेवलपमेंट क्या है और फुल स्टैक डेवलपमेंट के लिए आपको क्या क्या चीज़ें जानना चाहिए। फुल स्टैक डेवलपमेंट बेसिकली क्या होता है, जिसमें आपको फ्रंट एंड में मतलब आपको Angular, VueJS या ReactJS तीनों में कोई भी एक आना चाहिए और साथ में आपको बैकएंड में कोई भी एक फ्रेमवर्क आना चाहिए। तो बैकएंड में अगर आपको AdonisJS आता है और फ्रंट एंड में आपको Angular आता है तो आप एक फुल स्टैक डेवलपर हो सकते हो। उसके साथ साथ अगर आपको पाइथन में Django में आपको नॉलेज है और Django के साथ साथ आपको ReactJS के ऊपर नॉलेज है तो भी आप फुल स्टैक डेवलपर बन सकते हो। अगर आप चाहते हो कि नहीं मैं Laravel के साथ VueJS के साथ काम करना चाहता हूँ तो भी आप फुल स्टैक डेवलपर बन सकते हो। मतलब फुल स्टैक डेवलपर क्या हो रहा है, जिसको फ्रंट एंड के ऊपर भी नॉलेज है और साथ में बैक एंड के भी नॉलेज है। और मैंने जिस तरह कॉम्बिनेशन बोला उसी हिसाब से भी कॉम्बिनेशन आप कर सकते हो, या उसका अलावा भी आप फ्रंट एंड और बैक एंड का कॉम्बिनेशन सीख सकते हो, उससे भी आप फुल स्टैक डेवलपर बन सकते हो। तो यही है बेसिकली फुल स्टैक डेवलपर का डेफिनेशन। तो इसी तरह आप अगर 2021 में ये टेक्नोलॉजी अगर आप सीखते हो, आगे की जॉब करने का जो प्रोसेस है वो काफ़ी अच्छा हो जाएगा, क्योंकि 2021 में टेक्नोलॉजी में काफ़ी काम आने वाला है और इस काम करने के लिए आपको डेफिनेटली फ्रंट एंड और बैक एंड दोनों का ही नॉलेज होना चाहिए। और मेरा ये जो वीडियो है ये काफ़ी छोटा वीडियो है और इसमें मैं जितना हो सका सिंपल करके मैं एक इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश किया। तो आप लोग बताइए आज का जो इन्फॉर्मेशन टॉपिक लेकर जो मैंने वीडियो बनाया ये आप लोगों को कैसा लगा, कमेंट पर बताइए। और अगर अच्छा लगता है तो लाइक करिए मेरे इस वीडियो को, शेयर करिए आप लोगों के दोस्तों के साथ। अगर आप नए हो मेरे इस चैनल पे जरूर सब्सक्राइब करिए मेरे इस चैनल को। और मिलते हैं ऐसे ही कुछ इन्फॉर्मेटिव वीडियो और Tutorials के साथ।